वेल, दोस्तों इन टुडेज वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ इंडिया में आने वाले पांच ऐसे बेहतरीन laptops जो कि सेवेंटी थाउजेंड रुपीज के अंदर आ जाते हैं एंड सारे के सारे परफॉर्मेंस ओरिएंटेड laptops हैं। लाइक आपको laptop के अंदर कोडिंग करनी है, ट्रेडिंग करनी है या फिर डिजाइनिंग जैसे टास्क करने हैं, देन सभी laptops का best discounted buying link description में दे दिया है मैंने। बट मेक श्योर वीडियो को पूरा जरूर देख लेना सो दैट आपको आइडिया हो जाए कौन सा laptop आपके लिए बेस्ट है। बाकी यस, अगर आप the Tech Freak पे नए हो then hit the subscribe button, बगल वाले बेल आइकन को दबा दो। वेल गाइस चलिए let's get started. Guys list की शुरुआत होती है Lenovo ThinkBook Yoga 14s से। ये जो laptop है ना, एक सर्टेन नंबर ऑफ ऑडियंस के लिए ही है, बिकॉज ये एक two in one touch screen laptop है। तो जिस किसी को टच स्क्रीन laptop लेना है केवल उसी के लिए ये laptop ज्यादा बेनिफिशियल होगा। यहाँ पर laptop के अंदर आपको 300 निट्स की 14 इंच फुल एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। जो डिस्प्ले है उसमें आपको 100% एस आर जी बी देखने को मिलेगी विद डॉल्बी विजन। बाकी टच स्क्रीन तो है ही। अब जो laptop की स्क्रीन है ना, वो बिल्कुल पीछे तक फ्लिप हो जाती है, सो दैट आप आर्ट वर्क वगैरह जैसे काम इसमें इजीली कर सकते हो। आपको laptop के अंदर आई फाइव इलेवन जनरेशन प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, इलेवन थर्टी फाइव जी सेवन वाला, जो कि फोर कोर्स वाला प्रोसेसर है। laptop में आपको एट जीबी ऑफ रैम देखने को मिल जाएगी, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की आपको एस एस डी मिलती है। जो laptop की रैम है उसको आप फोर्टी जीबी तक इजीली अपग्रेड कर सकते हो। बाकी पोर्ट्स इस laptop में सारे मिल जाते हैं, लाइक दो यूएसबी पोर्ट्स मिलते हैं, दो आपको फास्ट टाइप सी पोर्ट देखने को मिल जाएंगे, एचडीएमआई पोर्ट मिल जाएगा एंड ऑडियो आउट पोर्ट भी मिलता है। अब बिकॉज ये एक टच स्क्रीन laptop है एंड स्क्रीन भी पीछे तक चले जाती है, तो आपको लगता होगा कि यार क्या ये laptop rough and tough use के लिए अच्छा होगा। देन आपको बता दूं इस laptop के साथ ना इन्होंने स्टैंडर्ड मिलिट्री टेस्ट किया हुआ है, जहां पे अराउंड 22 प्रोसेसर से ये गुजरता है एंड टेस्ट होता है। तो यस, इजीली आप इस laptop को अपने हिसाब से यूज कर सकते हो, बिल्कुल डे टू डे टास्क इसमें कर सकते हो। laptop में कोई खराबी नहीं होने वाली। प्राइस की बात करूं तो ये laptop आपको sixty eight thousand five hundred rupees में मिल जाएगा ऑन अमेज़न। अब देखो ये laptop लेना किसको है, सिंपल एंड सटीक बात बताऊं ना तो जिसको टच स्क्रीन laptop लेना था उसको मल्टीपल टास्क करने, देन आप इस वाले laptop को कंसिडर कर सकते हो। बाकी इसमें आपको एक्टिव पेन भी देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू आप ड्राइंग्स वगैरह या इस टाइप के काम कर सकते हो। Now guys, here comes number 4, which is Asus VivoBook Pro 14 OLED. अब ये जो laptop है ना 14 इंच के डिस्प्ले के साथ आता है, बट 2.8 के OLED display है इसका, जो कि 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट देता है आपको। आज की लिस्ट में कोई भी laptop 60 हर्ट्ज से ऊपर की आपको रिफ्रेश रेट नहीं देता, बट Asus का ये laptop दे देता है। इसमें आपको पावरफुल Ryzen 5 5600H प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। जो प्रोसेसर है वो 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। 16 जीबी ऑन बोर्ड रैम देखने को मिल जाएगी आपको एंड 512 जीबी की आपको एसएसडी देखने को मिल जाती है। बाकी यार डिस्प्ले में कुछ और खासियत भी है, लाइक 100% कलर गैमुट मिल जाती है आपको, 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है जो कि काफी ज्यादा ब्राइट है। लाइक आप आउटसाइड भी इस laptop को चलाओगे तो आपको एकदम नॉर्मल लगेगा, इतना ज्यादा ब्राइट है इसका डिस्प्ले। बाकी एक ट्रू एचडीआर डिस्प्ले है ये, जहां ब्लैक्स भी इस laptop के काफी अच्छे हैं। बाकी यहाँ पर आपको एएमडी की इंटीग्रेटेड रेडियन ग्राफिक्स देखने को मिल जाती है। laptop का वेट काफी ज्यादा कम है, अराउंड 1.40 केजी के आसपास है। काफी थिन laptop है, मेटेलिक लिड के साथ आता है। जो laptop में कीबोर्ड है वो एक नॉर्मल स्टैंडर्ड कीबोर्ड है, आपको एक फुल साइज कीबोर्ड इसमें देखने को नहीं मिलता। Now guys price की बात करूं तो ये laptop आपको सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज के आसपास देखने को मिल जाता है। तो अगर आप कोई प्रोफेशनल laptop परचेज करना चाहते हो जहां पे आप इजी टास्क तो कर ही पाओ, लाइक ट्रेडिंग हो गया या फिर कोडिंग एंड ऑल, बाकी आपको एक पावरफुल टास्क भी करना है laptop में, लाइक वीडियो एडिटिंग या फिर डिजाइनिंग वगैरह, एंड आप एक ट्रू डिस्प्ले चाहते हो जिसमें आपको अच्छी डिस्प्ले क्वालिटी मिल जाए, then definitely आप इस वाले laptop को परचेस कर सकते हो। Now guys here comes the third one, जो कि आपको Lenovo का IdeaPad Slim 5 Pro देखने को मिल जाता है। वैसे मैंने Ryzen वाला वेरिएंट कंसीडर किया है because price के हिसाब से वो आपको ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है, लेकिन आप चाहो तो इसका Intel variant भी ले सकते हो। सभी के जो लिंक्स है ना डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं मैंने। ये जो laptop है ना AMD Ryzen 7 5800U के साथ में आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि प्रोसेसर काफी ज्यादा अच्छा है, काफी कैपेबल प्रोसेसर है, फिफ्थ जनरेशन का प्रोसेसर है। यहाँ पर एट कोर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले की बात करूँ, फोर्टीन इंचेस का एक टू पॉइंट टू के वाला डिस्प्ले मिलता है, IPS Display. यहाँ पर जो पीक ब्राइटनेस है वो 300 निट्स की है, 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है एंड 100% एसआरजीबी इसमें भी आपको देखने को मिल जाती है। ये laptop भी Asus की तरह डिस्प्ले ओरिएंटेड laptop ही है, बट Asus वाले की डिस्प्ले से थोड़ी ज्यादा बेटर मिलती है आपको। laptop में आपको सिक्सटीन जीबी ऑफ रैम देखने को मिल जाएगी, थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की एंड फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की आपको एसएसडी देखने को मिल जाती है। अब Ryzen का प्रोसेसर है तो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स भी देखने को मिलेगी ही। बाकी बैटरी में आपको रैपिड चार्ज मिल जाता है, जहां अस्सी परसेंट तक की बैटरी एक घंटे में चार्ज हो जाती है। कीबोर्ड में आपको बैकलिट एलईडी मिलती है व्हाइट कलर की, बट because 14 inch laptop है ये तो कीबोर्ड फुल साइज नहीं आता, एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड देखने को मिलता है। बाकी laptop में आपको सारे पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। प्राइस की बात करूं सेवेंटी थाउजेंड रुपीज में मिलता है ऑन अमेजॉन। वेट इसका काफी हल्का है, अराउंड वन पॉइंट थर्टी एट केजी के आसपास है। एंड यस, आप इसको भी रफ एंड टफ यूज कर सकते हो, पूरा का पूरा मेटल चेसी में आता है। आपको थ्री ईयर वारंटी भी इसमें देखने को मिल जाती है। Now guys here comes number two which is HP Pavilion 14। Guys HP की तरफ से ये जो laptop है ना, मेरी हर एक प्रोफेशनल laptop वाली वीडियोस में लगभग नंबर वन या टू पर ही रहता है। इसमें आपको जो कॉन्फ़िगरेशंस मिलती है वो आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन ट्वेल्व थर्टी फाइव यू मिल जाता है, जो कि एक ten cores and twelve threads वाला प्रोसेसर है। बाकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस तो स्क्रीन पे मिल ही जाएगी आपको। सिक्सटीन जीबी ऑफ रैम है इसके अंदर, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की आपको एक एम डॉट टू एस एस डी मिल जाती है। जो डिस्प्ले है वो फोर्टीन इंचेस का डिस्प्ले है, फुल एच डी है, आईपीएस है, टू फिफ्टी निट्स ब्राइटनेस के साथ आता है। Because Intel processor मिल रहा है तो इंटेल की यूएचडी ग्राफिक्स मिल जाती है। laptop का जो बिल्ड है काफी ज्यादा बेहतर है। एक सुपर स्पीड टाइप सी पोर्ट मिलेगा आपको, दो यूएसबी टाइप ए पोर्ट मिल जाते हैं, बाकी नॉर्मल सारे पोर्ट्स मिलते हैं। अब एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूं तो लगभग सारे फीचर्स आते हैं जो बाकी laptops में कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स इसमें है नहीं, because 14 इंच डिस्प्ले के साथ आता है तो laptop का जो कीबोर्ड है वो एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड है, फुल साइज कीबोर्ड नहीं मिलता आपको। अब मेनली जिसको ब्रांड वैल्यू थोड़ी अच्छी चाहिए एंड एक ट्वेल्व जनरेशन वाला laptop लेना चाहते हो आप, देन इजिली इस वाले को चेकआउट कर सकते हो। बाकी laptops की तरह ये laptop भी आपके सारे कामों को इजीली करवा सकता है। इसका जो प्राइस है वो आपको सेवेंटी थाउजेंड रुपीज मिलेगा ऑन अमेजॉन, आप जाके चेकआउट कर सकते हो।
अब गाइज अगर आपको एचपी में ही कोई laptop लेना था बट आप 15.6 इंच वाला डिस्प्ले लेना चाहते हो ना, देन आप Hp Pavilion 15 चेकआउट कर सकते हो। ये वाला laptop core i five twelve forty P के साथ आता है, जो कि 12 कोर्स एंड 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। Hp Pavilion 14 में जो प्रोसेसर मिल रहा है ना, उससे काफी ज्यादा बेहतर प्रोसेसर है ये। यहाँ पर आपको 15.6 इंचेस की एक फुल एच डिस्प्ले मिलेगी, आईपीएस है एंड 300 निट्स ब्राइटनेस के साथ आती है। अब इसमें आपको जो ग्राफिक्स है ना, वो यूएचडी की जगह आइरिस एक्स ई ग्राफिक्स मिलती है। वैसे 14 में भी इनको यार यूएचडी की जगह आइरिस ही देनी चाहिए थी, बट पता नहीं क्यों नहीं दी। यहाँ पर जो रैम है वो सिक्सटीन जीबी की मिल जाती है आपको थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज में एंड फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी की एसएसडी मिल जाती है। अब इस laptop में एंड Hp Pavilion 14 में ज्यादा कुछ अंतर नहीं है, प्रोसेसर का फर्क है एंड डिस्प्ले का फर्क है, बट प्राइस का भी फिर फर्क हो ही जाता है काफी। ये अराउंड सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज के आसपास आता है एंड वो सेवेंटी थाउजेंड में मिल जाता है आपको। ये वाला जो laptop है ना, फुल साइज कीबोर्ड के साथ आता है, बाकी फिंगरप्रिंट सेंसर इसमें भी है, उसमें भी है, ट्रैक पैड थोड़ा बड़ा है इस वाले laptop का, बाकी पोर्ट्स भी आपको इसमें सारे मिल जाते हैं। ओवरऑल कंक्लूजन की बात करूं कि पांचों लैपटॉप्स में से कौन सा laptop आपको कंसिडर करना है, तो देखो सारे लैपटॉप्स लगभग लगभग आपको अच्छी ही परफॉर्मेंस देंगे, लाइक पांच से दस परसेंट का अंतर आएगा अगर एक दूसरे को अपन कंपेयर करने बैठे। तो यहाँ पे डिपेंड करती है आपकी नीड एंड आपका प्राइस रेंज। लाइक आपको का प्राइस रेंज काफी कम है, आपको sixty three sixty five thousand तक कोई best laptop चाहिए, देन यार आप Asus VivoBook Pro 14 ले सकते हो, काफी अच्छा laptop है। लेकिन यार आपको 14 इंच का laptop नहीं चाहिए, आप 15 इंच का laptop लेना चाहते हो, देन पूरी लिस्ट में एक ही laptop है Hp Pavilion 15 या फिर Lenovo Ideapad Slim 5 Pro जो मैंने आपको बताया ना, उसका एक 15 इंच वेरिएंट भी आता है इंटेल प्रोसेसर के साथ में, उसमें से या एचपी में से कोई सा ले सकते हो, वो दोनों भी अच्छे ऑप्शन है। बट आपको टच स्क्रीन laptop लेना है तब तो आपके पास ज्यादा ऑप्शन है ही नहीं। Lenovo ThinkBook Yoga the best option under seventy thousand rupees price range. So guys hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है देन लाइक करना, नीचे कमेंट्स में को बताओ इनमें से कौन सा laptop आप परचेज करने वाले हो या ऑलरेडी कर चुके हो। बाकी यार कोई ऐसा laptop था जो लिस्ट में हो सकता था बट है नहीं अभी, वो भी नीचे कमेंट कर देना। बाकी मैं मिलूंगा आप लोगों से जल्दी ही किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।